आज के इस वीडियो के अंदर हम एक एफएमसीजी स्टॉक के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि उस एफएमसीजी स्टॉक के अंदर हुआ एक Breakout. पूरे पैटर्न की बात करूँगा तो एक राउंडिंग बॉटम चार्ट पैटर्न बन रहा है। ये एफएमसीजी स्टॉक अभी कुछ टाइम पहले डबल हो चुका था, उसके बाद एक यहाँ पे टाइम करेक्शन इस स्टॉक के अंदर चल रहा था और अब ऐसा लग रहा है कि इस स्टॉक के अंदर बॉटम बन चुका है और यहाँ से एक अच्छी खासी तेजी हमको इस स्टॉक के अंदर आती हुई नजर आ सकती है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी के हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के अंदर हम जिस स्टॉक के ऊपर बात करने वाले हैं वो सिर्फ एक एजुकेशन की मकसद से है। खरीदारी बिकवाली करने की मेरी कोई राय नहीं है। जो भी कुछ आपको करना है अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय लेकर आप कर सकते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, स्टॉक का नाम है ITC लिमिटेड। पहले मैं वीडियो की डेट और टाइम बताना चाहूंगा। अभी जो वीडियो बनाया जा रहा है 9 जुलाई 2024 को बनाया जा रहा है और अभी जो टाइम हो रहा है ना वो दोपहर के दो बज के और दो मिनट हो रहे हैं। आप यहाँ पे टाइम देख सकते हैं, अभी भी लगभग 90 मिनट बाकी है मार्केट को क्लोज होने में। इस समय ITC का जो भाव है वो चार सौ बावन रुपए चल रहा है। हो सकता है मार्केट क्लोज होते समय स्टॉक के अंदर और भी बढ़त आए या थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। तो चलेंगे चार्ट पे, देखते हैं कैसा चार्ट है ITC का। अब देखें दोस्तों, अगर आप हमारे फ्री TELEGRAM CHANNEL के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने TELEGRAM CHANNEL का लिंक दे रखा है, वहां पे जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। सबसे पहले ये मेरे पास में ITC का मंथली चार्ट है। अगर हम यहाँ पे देखें तो ITC पूरा लगभग एक साल होने के लिए जा रहा है, एक साल से बिल्कुल साइडवेज है। अगर हम बड़े चार्ट को देखेंगे तो यहाँ पे ये तीन सौ पचास रुपए के ऊपर ये राउंडिंग बॉटम का हमको Breakout हुआ था ITC के अंदर। यहाँ पे भी मंथली चार्ट के अंदर चार मंथ का एक साइडवेज हुआ था, उसके बाद की Breakout ये रहा। अब एक्चुअल में देखो, अगर चार्ट को देखोगे ना, लगभग सौ रुपए से स्टॉक यहाँ पर लगभग चार सौ अस्सी तक चला गया, चार गुना हो चुका है। अब देखो भाई, इतनी बड़ी मूवमेंट के बाद में स्टॉक के अंदर देखो साइडवेज होना वाजिब सी बात है। इस साइडवेज के दौरान अगर आप देखेंगे ना मंथली चार्ट के ऊपर, तो आपको यहाँ पे लगभग एक फ्लैग पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। इस तरह से ये अपने पास में ITC के अंदर एक फ्लैग पैटर्न बन रहा है। जैसे इस फ्लैग पैटर्न का Breakout होगा, ITC में ये जो ट्रेंड चला रहा है ना, ये ट्रेंड लगातार जारी रहेगा और स्टॉक नए हाई की ओर जाता हुआ नजर आएगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हो, ये मूवमेंट आई, साइडवेज हुआ स्टॉक, फिर मूवमेंट आई, चार मंथ का ये साइडवेज रहा, फिर ये मूवमेंट आई, यहाँ पे फ्लैग पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। तो लॉन्ग टर्म में देखूं तो मुझे ITC के चार्ट के अंदर इतना कोई खराबी बिल्कुल नजर नहीं आ रही है, क्योंकि स्टॉक पहले एक अच्छी खासी तेजी आ चुकी है, तो यहाँ पे टाइम करेक्शन कर रहा है और इस टाइम करेक्शन के दौरान यहाँ पे फ्लैग पैटर्न हमको ITC के स्टॉक के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है। तो अब मैं चलता हूं इस समय डे चार्ट के ऊपर और देखते हैं डे चार्ट कैसा है। ये मेरे पास में ITC का डे चार्ट है। इस डे चार्ट के अंदर देखेंगे तो स्टॉक के अगर हम हाई की बात करते हैं ना, तो पांच सौ रुपए के आसपास का हाई है ITC में, वहां से लगातार गिरावट आई, चार सौ रुपए का बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था ITC के लिए। ठीक है जी, हमने लगातार दो बार वीडियो हम ITC के ऊपर बना चुके हैं, पहले भी दो बार, और जैसा हमने कहा था लगभग वैसा ही ITC में होता हुआ आया है। ये चार सौ रुपए का बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, ये बिल्कुल ब्रेक नहीं हुआ है।
अब यहाँ से देखेंगे ना तो ये जो येलो कलर का मैंने जोन बना रखा है, ये मेरे पास में 440 से लेके 445 रुपए का है। ये एक रेजिस्टेंस का है और पिछले लगभग एक साल से इसका ये रेजिस्टेंस ले रहा है। अगर मैं यहाँ पे काउंट करूँगा तो देखिए ये चार पाँच बार रहा, ये रहा और ये रहा। आज के दिन देखें तो यहाँ पे इसका एक गैप के साथ में Breakout होता हुआ नज़र आ रहा है, वॉल्यूम भी मुझे ठीक नज़र आ रही है। इस तरह से यहाँ पर ITC के अंदर 440 से लेकर 445 रुपए का एक Breakout हुआ है और अभी तक ये जब तक वीडियो बनाया जा रहा है ITC आज के दिन स्ट्रांग है, अभी भी स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल इसके अंदर बनती हुई नज़र आ रही है। अब अगर नजदीकी रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो पहला ये चार सौ अस्सी रुपए का एक रेजिस्टेंस है, उसके बाद यहाँ पर पांच सौ रुपए का रेजिस्टेंस है। ठीक है जी, तो जिस तरह का यहाँ पे डे चार्ट हुआ है, ये एक राउंडिंग बॉटम चार्ट पैटर्न हमको ITC के अंदर बनता हुआ नजर आ रहा है और जिस तरह का चार्ट है मुझे ऐसा लग रहा है ITC हमको यहाँ पर बहुत ही जल्दी पांच सौ रुपए के लेवल दिखा सकता है। ठीक है जी, जो अभी मैंने आपको ये पांच सौ रुपए के रेजिस्टेंस की बात करी थी, ये ITC के अंदर यहाँ पर टारगेट आ जाएँगे। उसके बाद देखो लगभग एक साल से स्टॉक बिल्कुल इस साइडवेज हो रखा है और जैसे मैंने आपको मंथली चार्ट पे कहा था कि फ्लैग पैटर्न का Breakout हो जाएगा या पांच सौ रुपए के ऊपर निकल जाएगा ना, तब स्टॉक के अंदर एक नई तेजी आएगी। फिलहाल हम इस समय की बात करें ITC का स्टॉक अगर आपके पास में है लॉन्ग टर्म, मैं यहाँ पे DISCLAIMER देना चाहूँगा, ITC दो सौ रुपए के लेवल के पर मेरे लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो में मैंने खरीदारी कर रखी है और इस गिरावट में मैंने बिल्कुल भी सेल नहीं किया है। ठीक है जी, अगर आपके पास में लॉन्ग टर्म के लिए ITC का स्टॉक है तो बिल्कुल भी सेल नहीं करना है आपको। और अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं ITC के स्टॉक को तो मुझे ऐसा लगता है ये एक बहुत ही बेस्ट मौका है ITC के स्टॉक के अंदर निवेश करने के लिए। तो इस समय फिलहाल हम देखिए लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हो तो बाकायदा कर लीजिए, बाकी स्विंग ट्रेडिंग के लिए 480 का या शॉर्ट टर्म के लिए पांच सौ रुपए के टारगेट के लिए आप इस समय निवेश कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए भी आप ITC के स्टॉक को इस समय निवेश कर सकते हैं। स्टॉप लॉस की बात क्या करेंगे, देखो भाई जो भी लॉन्ग टर्म के निवेशक है ना, इस चार सौ रुपए के क्लोजिंग के एसएल के साथ में आपको यहाँ पर स्टॉक के अंदर होल्ड करना है या खरीदारी स्टॉक के अंदर कर सकते हैं। रही बात स्विंग ट्रेडिंग वालों के लिए, तो भाई स्विंग ट्रेडिंग के लिए जो Breakout कैंडल है या जो गैप बना है चार सौ चालीस रुपए का, अगर इस गैप के नीचे कम से कम एक घंटे की कैंडल नीचे क्लोज हो जाती है तो भैया निकल जाइएगा स्टॉक में से। बाकी मैं उम्मीद करता हूं कि जैसा मैंने चार्ट की एनालिसिस करी ITC के स्टॉक के अंदर, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।